हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ बहुत इजी और रोज़ाना काम आने वाले कुछ यूज़फुल kitchen tips. अगर ये टिप्स आपको अच्छा लगे तो आप इन्हें ज़रूर ट्राई करें।
वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दे। तो आइए देखते हैं आज के टिप्स।
हमारा जो आज का टिप है बर्तनों को लेकर, जैसे ही हम बर्तनों को धोते हैं और डायरेक्ट बास्केट में रख देते हैं तो जिसकी वजह से हमारा जो जहाँ बर्तन को हम रखते हैं ना, वहाँ गीला हो जाता है और पूरे सरफेस में पानी पानी हो जाता है। तो इसके लिए हमें एक कॉटन का कपड़ा बास्केट के नीचे बिछा लेना है। इस तरह से जैसे ही बर्तन को धोकर बास्केट में डालेंगे तो सारा का सारा पा, जो पानी है वो कपड़ा सोख लेगा और हमारा जो सरफेस है वो बिल्कुल पानी पानी नहीं होगा। जैसे ही कपड़ा पानी को सोख ले तो फिर ये कपड़े को आप पानी से धोकर वॉश कर ले और इसे सुखा ले। इस टिप से आपका काम बहुत ही इजी हो जाएगा और सरफेस पे जो आपके बार बार पोंछने का काम होता है, पानी गीला है बार बार पोंछ रहे हो, ये काम आपको आसानी हो जाएगी। हमारा नेक्स्ट टिप है प्याज को लेकर। और ये जो प्याज है, प्याज को काटते समय हमें बहुत परेशानी होती है, इजीली इसके छिलके नहीं निकलते और आंखों से आंसू भी निकल आते हैं। तो इसके लिए बहुत ही आसान सा टिप मैं बताने वाली हूँ। एक बोल में पानी ले लेंगे, एक लीटर पानी लेके, और जितने भी आपको प्याज काटने हैं उसको इसमें डिप कर देंगे एक मिनट के लिए। नॉर्मल पानी से ही आप डिप करें। और ये डिप करने के बाद एक मिनट के बाद ये जब मैं इसको छिलके उतारूंगी तो आप देखिएगा बिल्कुल आसानी से ये इजीली निकल आएंगे। खाना बनाने से एक मिनट पहले इसे पानी में डिप कर ले तो बहुत ही आसानी होगी आपको प्याज को काटते हुए और इसके छिलके निकालते हुए। इस तरह की आप टिप को ट्राई करें, आपको बहुत इजी होने वाला है और फटाफट से इसके छिलके निकलने वाले हैं। हमारा अगला टिप है ब्रेड को लेकर। ब्रेड के रैपर, जैसे हम ब्रेड निकालते हैं खाने के लिए और आधे हो जाते हैं और कई बार हाथों के पास कुछ नहीं होता हमें उसको लॉक करने के लिए, तो उस समय आप ये ट्राई ज़रूर करें।
ये इस तरह से ब्रेड को दो बार से तीन बार इसको फोल्ड कर ले ऐसे मोड़ते हुए और इसको एक तरफ़ से दबाते हुए ये इस तरह से लॉक कर लें। ये बहुत इजी तरीका है और इसमें कोई बैंड, कोई हेयर बैंड की ज़रूरत नहीं है इसे लॉक करने के लिए और ये अच्छे से लॉक हो जाता है। आप देख सकते हैं। मैं एक बार फिर से इसे लॉक करके आपको दिखाती हूँ, जिससे आपको इजी हो। ये इस तरह से तीन बार फोल्ड करने के बाद एक तरफ़ से उसको दबाते हुए इसको फोल्ड कर लें और ये बीच में देखिए बिल्कुल भी होल नहीं है, ये अच्छे से लॉक हो गया है। तो ये बहुत ही इजी तरीका है, ये आप ज़रूर ट्राई करें। पके हुए केले ताज़े रहे, बिल्कुल फ्रेश रहे और ख़राब ना हो, इसके लिए एक आसान सा टिप है। ये एल्युमिनियम फॉयल को और लेकर हम इस तरह से जो जहाँ से केले के डंठल है वहाँ पे हम उसको रैप करेंगे अच्छे से और इसको लॉक कर देंगे, जिससे कि ये इससे ये क्या होंगे, ये ख़राब नहीं होंगे बिल्कुल। और एक तो एल्युमिनियम फॉयल से करेंगे। एल्युमिनियम फॉयल से करने से क्या होता है, ये अच्छे से रैप भी हो जाते हैं, अच्छे से फोल्ड हो जाते हैं और इसमें कोई झंझट नहीं होता, फटाफट से ये हो जाते हैं। देखिए इस तरह से लॉक करके रख दें। और दूसरा है कि टिश्यू पेपर तो होते ही हैं घरों में, तो टिश्यू पेपर से भी आप कर सकते हैं। टिश्यू पेपर को भी लेके उसको भी इसी तरह करके और फिर एक छोटा सा बैंड लगा दें। अगर इस तरीके से करेंगे तो बिल्कुल फ्रेश रहेंगे और केले खराब भी नहीं होंगे। हमारा अगला टिप है मटर को लेके। सब्जी बनाने समय हमें छिला छिला या एकदम तैयार मटर अगर मिलता है तो हमें बहुत ही आसानी होती है सब्जी बनाने में। तो इसे करने के लिए मटर के दाने छुड़ा के एक बोल में रख लेंगे। इस तरह के ट्रांसपेरेंट जो पॉलीथीन होते हैं उसमें हम डाल देंगे और इसको रबर बैंड से लॉक कर देंगे। ये जो मटर है ये फ्रोजन नहीं है, ये ताजी वाली मटर है। और इस तरह से अगर रखेंगे इसको फ्रिज में, मैं फ्रिज में इसको टेन डेज के लिए रख रही हूँ और टेन डेज के बाद मैं आपको दिखाऊँगी कि बिल्कुल ही खराब नहीं होते और फ्रेश रहते हैं।
टेन डेज़ हो गए हैं और मैं इसे पॉलीथीन से निकाल के एक बर्तन पर डाल रही हूँ। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ही हरा भरा है और ये सूखे नहीं है। अगर आप ऐसे ही रख देंगे मटर को छिलके निकाल के तो वो बिल्कुल सूख जाते हैं और इस तरह से पॉलीथीन में रख के आप करेंगे तो ये देखिए बिल्कुल ही ख़राब नहीं हुए हैं और आप इसे आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये टिप बहुत मैंने कई बार किया हुआ है, तभी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हमारा आज का जो नेक्स्ट टिप है वो है टमाटर की चटनी को बनाते समय हम इसे किस तरह से बनाएं जैसे कि इसके जो छिलके हैं इजी तरीके से निकल जाए। स्किन को ही सिर्फ टच करके इसको कट कर लेनी है और ऊपर से नीचे तक, जिससे कि ये जब हम इसको बॉयल करेंगे तो आप देखिएगा कितने इजीली ये छिलके निकल आते हैं। इस तरह से मैंने सभी को कट कर लिया है और अब मैं एक कुकर में दो से तीन सीटी लगा ली हूँ और इसे थोड़े से पानी के साथ, और ये जैसे ही थोड़ा सा ठंडा हो जाए फिर एक प्लेट में निकाल लिया है। और मैं आपको यहाँ सामने पास से दिखाती हूँ। ये देखिए कितने आसानी से और बिना मेहनत के ये इजीली छिलके निकल जा रहे हैं। ये देखिए जहाँ जहाँ मैंने कट लगाया था, ये देखिए बहुत ये आसानी होती है इस तरह से अगर आप करें। जब भी टमाटर की चटनी बॉईल करें, सीटी लगाएं कुकर में, तो ये जो टिप है आप ज़रूर फॉलो करें। हमारा आज का नेक्स्ट टिप है स्विच बोर्ड को लेकर। हमारे घरों में स्विच बोर्ड इस्तेमाल करते करते बहुत दाग धब्बे पड़ जाते हैं और किचन में तो बहुत ही स्टिकी हो जाते हैं। इसे साफ करने के लिए हम रिमूवर का इस्तेमाल करेंगे और एक कॉटन थोड़ा सा लेके फिर नेल पॉलिश रिमूवर का इस्तेमाल करेंगे। इस रिमूवर की हेल्प से हम धीरे धीरे करके इससे स्विच बोर्ड को हम साफ करेंगे। और साफ करने से पहले आप स्विच स्विच को ऑफ कर दें। ऑफ करने के बाद ही आप ऐसा करें और एक मिनट भी नहीं लगेंगे, ये बहुत ही आसानी से एकदम से फटाफट से इसके जो दाग धब्बे हैं एकदम से निकल जाएंगे। आप देख ही रहे हैं कॉटन में कितना गंदगी आया हुआ है, बहुत सारे गंदगी थे। तो इसी तरह घर के सारे स्विच बोर्ड को आप साफ कर सकते हैं।
कई बार रोटी बनाने के बाद भी आटा बच जाता है और मैंने ये आटा को ऐसे ही रख दिया था और ये देखिए फ्रिज में ही रखा था, लेकिन एकदम से काले पड़ गए हैं, एक मोटी सी लेयर हो गई है। तो ये होता है कि रोटी फिर बनाए तो फिर अच्छा नहीं लगता, ये काले काले से हो जाते हैं। जब भी आटा बच जाए आप इस तरह से फ्रिज में ना रखें, इसके लिए बहुत ही अच्छा टिप है। इसके लिए मैंने यहाँ पॉलीथीन ली है। इस तरह की ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन तो सभी के घरों में होता है, ये कोई भी कपड़े में के साथ आता है, कोई भी सामान के साथ आता है। तो ये वाली पॉलीथीन आप ले, इसमें इसको रैप करना है। इस आटे को पॉलीथीन में इस तरह से रैप करेंगे जिससे कि इसमें एयर ना जाए। तीन दिन के लिए फ्रिज में रख दिया है। तीन दिन के बाद मैं फ्रिज को खोल के देखती हूँ इसकी क्या हालत है। आप देख ही सकते हैं ये बिल्कुल भी कहीं से मुझे नहीं लग रहा है जी ये काला पड़ा है। और मैं इसको पॉलीथीन से खोलते ही आपको पता लग गया होगा, ये आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी काले नहीं पड़े हैं और एक लेयर जो आया था वो भी नहीं आया है और बिल्कुल अच्छा फ्रेश दिख रहा है। तो ये बहुत ही अच्छा टिप है, आप ज़रूर ट्राई करें। हमारे घर की जो आम समस्या है ये बहुत ही है, सभी के घरों में ऐसा होता है, हम जल्दी जल्दी क्या करते हैं, डस्टबिन में कुछ भी डाल देते हैं, जिससे क्या होता है ये गंदगी फैल जाती है, ये पानी उसमें से आ जाता है, फिर उससे चारों तरफ बदबू आने लगती है, बहुत ही गंदा लगता है फिर। तो ऐसा ना हो, इसके लिए हम डस्टबिन को अच्छे से वॉश करके इसको सुखा लेंगे। इसके बाद इसमें एक पेपर, पेपर को अच्छे से बिछा लेंगे। पेपर को बिछाते हुए और पॉलीथीन में जो भी कचरा होगा उसे पॉलीथीन में डाल के फिर रखेंगे। तो ऐसा करने से क्या होगा, जो गंदगी भी नहीं होगी और जो गंदगी फैलेगी भी तो वो कागज़ एब्जॉर्ब कर लेगा और बदबू भी नहीं आएगी और क्लीन रहेगा हमारा घर। तो ये टिप बहुत काम की है, आप ज़रूर ट्राई करें। लहसुन के छिलके उतारना बहुत ही मुश्किल का काम होता है। तो जब भी आप खाना बनाएं, पाँच मिनट पहले इस लहसुन को पोटली से निकाल के गर्म पानी, मतलब गुनगुने पानी में पाँच मिनट के लिए रख दे।
और इसको रखने के बाद ये देखिएगा आपको आसानी से इसके छिलके निकल आएँगे। कोई आपको तवे पे या माइक्रोवेव में नहीं करनी है। आ, ये बहुत ही इजी टिप है, मैंने ट्राई किया हुआ है और ये इस तरह से आसानी से निकलने वाले हैं। नाइफ की हेल्प से या नाखूनों के हेल्प से इजीली ये निकल आएँगे, आप देख सकते हैं।
आज की वीडियो आपको कैसी लगी, इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। ये टिप्स कैसे लगे, पसंद आने पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। तो मिलते हैं एक फिर से एक नए टिप के साथ।
अपना ध्यान रखें। Bye bye.